तो दोस्तों, this is Manish Senni and you are watching Sankalp Academy तो आज हम बात करने वाले हैं टेस्स्रीज के बारे में जो हमाई नए टेस्स्रीज ये ये साइंस के लिए है आज का जो हमारा टेस्स्रीज है वो यहाँ पर first है बात करते हैं को इस चैप्टर से हम बात करने वाले हैं तो वह हमात रख यानि हिनुट के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे इस पूरे चैप्टर में हम जो MCQ के फोर्म में डिसकस करेंगे जो एक्जाम में परशन पुछे गए हैं लास्ट येर में उन्हीं को हम यहाँ पर देखने वाले हैं सब्सक्राइब के लिए यह वीडियो प्योगी होने वाली है चाहे वो कोई भी PCS लेवल का हो या कोई भी SSC लेवल का यह पेपर उन सबी के लिए यह वीडियो मेहत पुन होने वाली है यह वागग हम बात करते हैं रेलवे में साइस का अच्छा खासा पॉर्षन होता है रेलवे एगजाम में तो उसके लिए भी वीडियो मेहत पुन होने वाली है अगर आप इस चैनल में नए हैं तो फिलिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को बात करते हैं और कौन-कौन सी हमने यहाँ पर टेस्टरी चलाई है हम बात करते हैं उत्राखंड के इस्पेशली उत्राखंड के लिए हमने यहाँ पर लगबग अब तक 18 टेस्टों को देख चुके हैं जो MCQ के फॉर्म में हमने यहाँ पर डिस्कस किये थे यदि आप उत्राखंड से संबंदित है या आपने उत्राखंड PCS का या कोई भी SSC का फॉर्म यहाँ पर फिल किया है तो आप इस टेस्टी को देख सकते हैं फिर हम बात करते हैं हमने यहाँ पर एक ट्रिक से संबंदित वीडियो को भी अप्लोड किया था जो G.S की ट्रिक हैं उनको हमने यहाँ पर एक अच्छे form मेर्याद करने वाले डिसक्स किया है उसका जो लिंक है वा नीचे रालें ये अप वहांसे इसको ट्रिक वाले जो वीडियो वहांसे इंको देख सकते हैं काफी अच्छे ट्रिक हैं या भी और exam बे आपके साथ जाने वाली हैं आपको काफी helpful होगा किसी भी exam को soul करने के लिए किसी भी execution को soul करने के लिए और modern history के अंदर modern वाला जो हिस्सा है उसको हमने लगबग अब तक पुरा कर लिया है और modern को सही अच्छी तरीके से हमने महापरस को cover किया है आप भी देख सकते हैं उसका link भी हम नीचे discussion में देदेंगे आप महाँस को देख सकते हैं तब चलते हैं अपने पहले प्रशन की तरफ पहला हमारे पास यहां पर प्रशन वह यह है कि प्रकास वर्स इकाई है तो प्रकास वर्स जो इकाई है वह होती है 9.46 गुना 10 की पावर 15 मिटर यहाँ पर इसकी लंबाई यानि इसकी डिस्टेंस होती है वह होती है एक प्रकास वर्स में 9.46 गुना 10 की पावर 15 यहाँ पर जो यह प्रकास वर्स है यह वैदूरी है जो प्रकास एक वर्स में तेह करता है प्रकास या निलाइट के दورा इस एक वरस में जो दूरी तैह करता है उसको हम एक प्रकास वरस बोलते हैं और वो कितनी तैह करता है नाइट फ्राइंट फॉरज lattice की पाऊवर पंदरा मिटर यह दूरी तैह करता है सही उतर है हमारा यहां पर 1 चलते हैं नेक्ट परशन के तरफ नेक्ट परशन है हमारे पास बल का मातरक क्या है तो बल का जो मातरक होता है वो होता है यहाँ पर न्यूटर बात करते हैं बल के मातरक के बारे में इसके फुल फॉर्म के बारे में तो बल का जो ऐसा ही मातरक है वो Newton होता है यह इसको हम बोलते हैं kilogram meter per second का square भी इसको हमें आपर बोलते हैं तो यह भी सही उत्तर है और Newton भी इसका सही उत्तर है तो किसी बस्तू पर बला जो बल लगता है वै बस्तू के द्रविमान और उसमें वह हुए उत्तर तवरण के ग्रूंटपन के बराबर होता है यानि F बराबर होगा यहाँ पर M यहाँ पर द्रविमान है किसी बस्तू का जिस पर हम force generate कर रहे हैं और A जो हैं वहाँ पर क्या है इसका तवरण है तव सही उत्तर जो होगा मरा है वह होगा यहाँ पर Newton F बराबर M जो उसके द्रविमान और तवरण की ग्रूंटपन के बराबर होता है चलतें नेक्स परशन की तरफ नेक्स परशन हमारे पास Impeyr मापने की काई है सही उत्तर जो होगा मोerson होगा पर धधित्धारह यहां पर वि कुछ थरे अलड़ एक वायर है उनलक थार में एक एक और अर्थ है है वो यहां पर यह कि उसमें एक थार में 6.25 कुना 10 की पावर 18 सेकंड 10 की पावर 18 इलेक्ट्रोन इसके अंदर प्रवाइद हो रहे हैं और जो एक सिरे से यहाँ पर से प्रवेश करके दूसरे सिरे में क्या कर रहे हैं एक्जिट कर रहे हैं इसके जो सामानने अर्थ है वो यहाँ पर यह लगाता है कि एक एम्पियर में 6.25 कुना 10 की पावर 18 यहाँ पर एलेक्ट्रोन एक सिरे से प्रवेश करके दूसरे सिरे में बहार निकलते हैं किसी भी तार की यहाँ पर यह क्या है तार तो सामानने अर्थ का यहाँ पर यह है सेयुत्र जो हमारा है होगा वो हमारा है विद्धुधारा को मापते हैं हम एम्पियर में चलते हैं नेश्पशन की तरफ नेश्पशन हमारे पासकल इकाई है सेयुत्र जो हमारा यहाँ पर वो होगा एक एकाई छित्रप्रप्रव लगने वाले बलकों में यहां पर ताब बोलते हैं, यह एक क्या है, इसकेलर क्वांटिटी है, यानि यहां पर यह क्या है, एक अधिस रासी है, यहां पर हम बात करते हैं, यह एक अधिस रासी है, यानि एक इसकेलर क्वांटिटी यहां पर यह है और दाब का जो मात्रक होता है वो हमने बात की यहां पर होता है न्यूटन पर मिटर उसक्वेर इसका जो मात्रक है यहां पर वो है और एक पास्कल का मतलब एक न्यूटन पर मिटर उसक्वेर होता है तो इतना जाना हमने यहां पर दाब की इकाई यहीं पासकल के बारे में और एक इकाई चित्रपल यानि एक युनिट का जो एडिया है महाँ पर पढ़ने वाला जो फोर्स है उसको ही हम क्या बोलते हैं दा बोलते हैं यह एक अधिस रासी है यह भी कभी बार एक्जाम में पुछा दा सकता है इसके लगर क्वांटिटी के बारे में कई बार एक्जाम में पुछा गया है तो सही उत्तर जो होगा हमारा यहाँ पर वो होगा भी और यह क्या है एक अधिस रासी है चलते हैं नेक्स प्रशन की तरफ नेक्स प्रशन हमारे पास लंबाई की न्यूंतम इकाई क्या है सही उत्तर जो होगा हमारे पास वो होगा यहाँ पर फर्मी मिटर फर्मी मिटर लंबाई की सब से न्यूंतम इकाई है हम यहाँ पर सभी देखेंगे कि कौन माइक्रोन में कितने मिटर होता है बात करते हैं एक माइक्रोन बराबर होता है यहाँ पर दस की पावर माइनस के 6 मिटर एक माइक्रोन होता है फिर हम बात करते हैं नैनो मिटर के बारे में तो नैनो मिटर होता है दस की पावर माइनस के 9 मिटर और फिर हम बात करते हैं, एक एंगस्ट्रोम बराबर होता है, यहाँ पर 10 की पावर माइनस के 10 मिटर और हमारा जो फर्मिटर है, जो सबसे नियूनते मिकाई है, वो है यहाँ पर 10 की पावर माइनस के 15 मिटर तो सही उत्तर जो हमारा है यहाँ पर वो होगा D लंबाएक की सबसे न्यूंते मिकाई है यहाँ पर फर्मिमिटर है चलते हैं नेक्स परशन की तरफ नेक्स परशन हमारे पास Q-sik में क्या मापत जाता है तो सही उत्तर जो हमारा है यहाँ पर होगा तो वहां पर एक इस तरह का मिटर हम डाल देते हैं इसमें क्या होता है जलके पाहव जब यहां से जलका पाहव निकलेगा तो वहां पर वो मिटर में काउंट होता है कई-कई बार आपने न्यूज में सुनाओगा कि महां पर इतने क्यूषेक पानी चल रहा है किसी किसी चितर में हम यहाँ पर यह सुनते हैं तो अक्सर जो वो बाड़ के चितर में इसको हम अक्सर नियूज में सुनते हैं क्यूशेक जो जल्के बहाव से सम्बंदित होता है चलते हैं नेक्स प्रशन की तरफ नेक्स प्रशन हमारे पास निमली कितमे से कौन एक वाईयू मंडल के ओजोन की मोटाई नापने वाली इकाई है सही उत्तर हमारे यहाँ पर डाबसन, सही उत्तर हमारे यहाँ पर भी डाबसन बात करते हैं ओजोन परत के बारे में तो ओजोन परत जो है वाईयू मंडल के समताप मंडल यानि इस्ठतोस्पेर में यह हमें देखने को मिलती है तो वायू मंडल की जो समताप मंडल वाली जो लेयर है वहाँ पर ओजोन परत हमें मिलती है इस्ठतोस्पेर में बात करते हैं कि एक डापसन की जो इकाई है याणि एकडाप्षन जो है वहाँ पर सामान्य टेंप्रेट्टर और प्रेशर पर 10 µ मेक्रो मेटर जो है ओजून की वरत होती है माक्रो मेटर इतनी होती है ओर एकडाप्षन में एकडाई जो है आपर 2.69 गुना 20 की पावर 20 ओजून अनू अनू परति वर्ग किलो मेटर में इतने अनू के बराबर होते हैं तो इतना ही महत्पूनता इस परशन के लिए अब चल दें हैं नेक्स परशन की तरफ नेक्स परशन हमारे पास उस्मा की इकाई निमलिकित में से कौन सी नहीं है तो उस्मा की जो यहाँ पर इकाई नहीं है वो है यहाँ पर centigrade क्योंकि centigrade जो है वो किसकी इकाई है यहाँ पर ताप मान की और बाकी तीनों जो यहाँ पर हमारे पास इकाई है यह किसकी है यहाँ पर उस्मा की क्यूंकि हमसे जो percent पुछा गया था वो यहां पर कौन सी नहीं है पुछा गया था जो नहीं है तो हमार से उतर है यहां पर centigrade क्योंकि यह किसकी है तापbahn की यह है इकाई है बात करते हैं उस्मा क्या है तो उस्मा एक तरह का उर्जा का ही एक रूप है उस्मा जब उर्जा किसी एक वस्तु से दूसरे वस्तु में ट्रांसफार होती है एक टेंपरेचर के कारण चुकि एक पिंड जो मले कोई वस्तु है और दूसरी वस्तु है इन तोनों का जो यहाँ पर temperature है उन temperature में विबिनता के कारण यहाँ पर इन में जो energy transfer होगी इधर की तरब या वो होगी इधर की तरब तो जो energy transfer होगी इसी जो energy transfer को हम क्या बोलते हैं उस्मा इसी energy transfer को हम क्या बोलते हैं उस्मा या हम उसको बोलते हैं heat तो सयुत्तर जो होगा हमारा है यहाँ पर वो होगा centigrade और यूँप ऐस जो transfer वही उर्जाइक होई हम यहाँ पर क्या बोलते है up तो अब चलते हैं इ leverage question की तरफ next question हैं हमारे पास परिस्तिति की दबाओ की इकाई क्या है तो परिस्तिति की जो दबाओ उसकी इकाई यहां पर क्या होगी, वो होगी यहां पर बार, बार जो इसका मातरक है, वो गैर ऐसाई मातरक है, गैर ऐसाई मातरक इसका यहां पर क्या है, तो वो बार है, और हम ऐसाई मातरक की बात करते हैं, तो हमने पिछले प्रशन में यहां पर बात की थी, वो यहां पर क क्या है PASCAL बहाओ को दाप कोन अपता है और जो है बार भी लेकिन सबस्कार्ण एक क्या है यहां पर ऐसा ने बार eh और एक बार में यहाँ पर दस के पावर पांच पास्कल होते हैं तो सही उत्र हमारा यहाँ पर बार चलते हैं नेक्स प्रशन की तरफ नेक्स प्रशन हमारे पास जालक की विध्धुत प्रतिव द्रत्ता की इकाई क्या है सही उत्र जो यहाँ पर होगा वो होगा यहाँ पर ओम मिटर विध्धुत प्रशन की यहाँ पर इकाई है बात करते हैं यहाँ पर इलेक्रिक रेजिस्टेंस के बारे में तो इसको हम बोलते हैं किसी पदार्थ की इलेक्रिस्टेंट उस पदार्थ द्वारा विध्धुत धा इसका जो ये ओम मात रख है, ओम मिंटर, ये इसका ऐसाई मात रख है, और इलेक्रेजिस्टैंस का जो हमारे पास फॉर्मूला है वो है यहाँ पर R A upon L, बात करते हैं यहाँ पर R की बारे में, तो ये जो है एक हमारा कोफिशेंट है R, यहाँ पर है धारा की दिशा में लंबाई यह हमारा यहाँ पर है धारा की दिशा में पदार्थ का एरिया यानि इसको जो चेतरफल पदार्थ का चेतरफल है यहाँ पर A और L जो है हमारे पास वो यहाँ पर पदार्थ की क्या है लंबाई है और वो कैम है मिटर में और ये वर्ग मिटर में तो इसका फॉर्मूला यहाँ पर यह था इलेक्टिक रजिस्टेंस बराबर किसके है और हमारा यहाँ पर कोफिशेंट है जिसको अम रजिस्टेंस बोलते हैं आसा करते हैं आपको हमारी स्रीज पसंद आई गया को पसंद आट पर लाइक करें शेल करें अपने दोस्तों के साल मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद